हेलो स्टुडेन पिछला लेक्टरम में हमने पाठ अधर संसादनों के प्रकार तक पढ़ा था अब हम पढ़ेंगे संसादनों का आयोजन एवं सरक्षन मनुष्य की आवश्यक्ताएं आम मर्या दितें परन्तु संसादन मर्या दितें लेकिन अगर मनुष्य की स्वार्त वर्ती की कारण संसादनों का उपयोग अधिक बढ़ गया है अगर यही इस्ति रही तो भविश्य में दुस्परणाम मनुश्यों को भुवतने पड़ेंगे। इसलिए भविश्य की पीडी के लिए संसाधनों का सरक्षन करना हमारा करता भी है। अर्था संसादनों का विवेक पूर्ण उप्योग करना चाहिए। जो संसादन हमें सरलता से प्राप्त होते हैं उन्हें भावी आवशक्ता के लिए मित्वेता पूर्ण बचाना चाहिए। नेक्स टॉपिक है जमी निर्मान। जमीन प्रत्वी की पपड़ी पर अनेक कणों से बनी एक पतली पर्त होती है जिसमें अनेक प्रकार के खनीज, नमी, हवा वगेरे मिली होती हैं। मिट्टी के नीचे मूल चट्टान इस्तर होते हैं। जमीन का निर्मान इनी चट्टानों के घिशाव एवं कटाव से मिलने वाले पदार्थों से होता है। जिसके जैविक अवर्सेस, नमी, हावा जैसे पदार्थ मिलते हैं जो वनश्पती की ब्रद्धी और विकास की च आटा गया है और उसी के आधार पर जमीन के आट प्रकार बाटे गए हैं। पहला है काप की जमीन, दूसरा है लाल जमीन, तीसरा है काली जमीन, चोता है लेटेराइट जमीन, पांचवा है रेगिस्तानी जमीन, छटवा है परवतिय जमीन, सातवा है जंगल प्रकार की जम पहली काप की जमीन भारत की कुल शेत्रपल 43% शेत्रपल पर फैली हुई है इसमें महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी घाटों के चेत्रों में ये नदी जमीन आई हुई है काप की जमीन का निर्माण नदीयों के दारण ने पिक्षित काप का आभारी है इसी जमीन में पोटास, फोस्फरेट, एसिड, चुनिक के प्रमाण अधिक दिखाई देता है जबकि नाइट्रोजन और नमी की मातरा कम प्रमाण में देखने को मलती है इस प्रकार की जमीन में गय हुँ, घान, गन्ना, कपास, मकई, तिलहन, आदी फसलें ली जाती है सेकेंड, लाल जमीन लाल जमीन भारत की खुल शेत्रपल, 19% शेत्रपल पाई गई है यह जो जमीन है, तमिलानी से लेकर उत्तर में बुंदेल खर्ण तक और पूर्व में राजमेल की पहाडियों, पर्षप में कश्च तक फैली हुई है इस प्रकार की जमीन में फैरिक ऑकसाइड की उपस्तती की कारण इसका रंग लाल होता है इस जमीन में मैगनेशियम, फासफेट, नाइट्रोजन, वोटास की कमी दिखाई देती है इस प्रकार की जमीन में बाजरी, कपाश, केहु, जौर, अलसी, मुंगफली, आलू, इत्यादी फसलें ली जाती है काली जमीन काली जमीन को रेकुल नाम से भी जाना जाता है जो भारत के 15% छेत्रवल पर फैली हुई है यह जमीन महराष्ट, पश्रिम, मद्रप्रदेश, आंद्रप्रदेश, एवं करनाटक का कुछ भाग आदी जग़ों पर इस प्रकार की जमीन देखने को मिलती है यहां तक की सूरत के भाग में भरुच, डांग, तापी, बड़ोदरा जिले में भी इस प्रकार की जमीन है इस प्रकार की जमीन में लोहा, चूना, केलसियम, पोटास, एल्मुमिनियम और मेगनेशियम कार्बोनेट का प्रमाण अधिक दिखता है इसका उपजवपन अच्छा माना जाता है, क्योंकि इस जमीन में नमी संग्रे सकती काफी अधिक है जब नमी सूख जाती है, तो इसमें दरार और भंग बन जाती है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो इस प्रकार की जमीन में कपास, अलसी, सरसो, मूंगफली, तंबाकू, उड़त जैसे दलहन वर की फज़से ली जाती है चौती है लेटे रैट जमीन, इसे हम पढखाओ जमीन के नाम से भी जानते हैं इसका लाल रंग लोह आकसाइड के कारण होता है यह जमीन सूखी एवं नमी युक्त जलवाईू के परवतन से और सिल्का में पदार्थों के निवारण से इसका निर्मान हुआ है यह जमीन बारत के दुई कलपी पठारी परदेशों के उचाई वाले भागों में बिखसित होती है इस जमीन में लोह तत, पोटास, एलियूमीनियम का प्रमान अधिक होता है यह जमीन कम उपजाओ होती है लेकिन इसमें खाद डाल कर कपास, धान, रागी, गन्ना, चाय, कौफी, काजू, आधिकी फसले ली जाती है पाँचवी प्रकार की जमीन है, रेगिस्तानी प्रकार की जमीन, जो यह जमीन सुस्क एवं अर्द सुस्क वाली जमीन पर पाई जाती है यह जमीन रेतिली एवं कम उपजाओ वाली होती है, इसमें घुलन सीन चारों का प्रमान अधिक होता है इस प्रकार की जमीन जो है राजिस्थान, हर्याना, दक्षन पंजाब के कुछ शेत्रों में पाई जाती है गुजरात में इस प्रकार की जमीन कच्छ एवं सौराष्ट में है सिचाई की सुवधा से इसमें बाजरी, ज्यार की फसले ली जाती है परवतिय जमीन यह जमीन हिमाले की घाटियों एवं धलानों के छेत्रों में 2700 मीटर से 3000 मीटर तक की उचाई पर पाई जाती है यह असम, डाजलिंग, उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश एवं कश्मीर में आई हुई है हिमाले के समान उचाई भागों में देवदार, चीड एवं पाईन के ब्रक्ष वाले छेत्रों में इस प्रकार की जमीन देखने को मिलती है सात्वी है जंगल प्रकार की जमीन इस प्रकार की जो जमीन है हिमाले के संकुद्रुम बनों में 3000 मीटर से लेकर 31.000 मीटर की उचाई के बीच स्रहादी, पूर्व घाटी, मद्धी हिमाले के तराई वाले छित्रों में है ब्रक्षों के गिरे हुए पत्तों से भू सतर ढकी रहती है और ये पत्ते सरने पर सेंद्री पदार्टों का प्रमाट बढ़ने लगता है जमीन का उपरी जो इस्तर होता है वो काला बना होता है और जमीन का जो नीचरी इस्तर होता है वो नीले और लाल रंग में बदल जाता है इस जमीन में चाइ, कौफी, गरम मसाले, इसके उपरांद गेहूं, मक्का, जोधान, इत्यादी फसले ली जाती है यह जमीन अत्तदि मरियादित चेतरों में देखने को मिलती है दल दली है या पिट्ट प्रकार की जमीन इस प्रकार की जमीन नमी वाले छेत्रों में जैविक पदार्थों के संचे से विख्षत होती है वर्षा रितू में यह जमीन पानी में डूबी रहती है और पानी उतरने के बाद इसमें धान की क्रशी की जाती है इस प्रकार की जमीन में जैविक पदार्थ एवं छारों की बहुलता तथा फास्पेट एवं पोटास की कमी होती है यह जमीन पश्य मंगाल उडीशा तमिलनाणू के किनारे भागो और उत्तर बिहार का मदभाग उत्रा खंड के अल्मोडा जिले में पाई जाती है इस जमीन का छेतर भी मर्यादित होता है नेक्स टॉपिक है जमीन का कटाफ जमीन का कटाफ जमीन के कड़ों का हावा एवं पानी द्वारा एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर इस्तांतरित होना दूसरे सदों में कहें तो हम जमीन के उपजाव तत्त अर्थात प्राकर्तिक जो कारक होते हैं हावा और अत्तिदिक वर्षा के कारण दूसरे इस्थान पर इस्थांतिर्थ हो जाते हैं जिससे क्रशी का उत्पादन घटता है अर्थत क्रशी के अत्तिदिक उत्पादन के लिए इन प्राकर्तिक कारणों का होना अत्तिदिक आवश्चक है इसलिए जमीन के कटाव को रोकना चाहिए जमीन पर चराई परवर्टी को नियंतरण में लाना चाहिए जिससे जमीन के कटाव को रोका जा सके दूसरा है धलान वाली जमीन पर सीड़ी नुमा पतिरूप बुआई करनी चाहिए जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं कि पहाडी प्रदेशों में जो खेती की जाती है क्योंकि वहाँ वर्सा अधिक होने के कारण सारी जमीन मिट्टी का किटाव होने लगता है इसलिए वहाँ पर सेड़ी नुमा खेती की जाती है थर्ड पानी के बहाँ को रोकने के लिए मेड बंदी बनानी चाहिए गाओं में पानी के बहाँ को रोकने के लिए चारो तरफ खेत के मेड बंदी बनाई जाती है भूमी सरक्षन जमीन के कटाव को रोकने से जमीन की गुणवक्ता बनी रहती है अर्थात मिट्टी के कण अपने इस्तान पर बने रहते हैं जिससे भूमी का सरक्षन बना रहता है अगर भूमी का सरक्षन ना किया जाये तो बाड जैसे समस्याओं की संबावना बढ़ सकती है इसलिए हमें भूमी के सरक्षन के लिए उपाय करने चाहिए भूमी के सरक्षन के लिए हमें बनों में आच्छादन के कारण जणे जमीन के कणों को जकड़े रहती हैं दूसरा है नदियों की नलियाओं और पहाड़ियों पर ब्रच्छर उपन करना चाहिए तीसरा रेगिस्तानी शेत्रों में पबन को रोकने के लिए ब्रक्षों की पंक्तियां लगानी चाहिए जिससे रेगिस्तान को रोकने में आसानी रह सके अन्य अंत्रत चराई पर रोक लगाना चाहिए क्योंकि इससे पहाड़ों का इस्तर डीला रहता है तो विद्ध्यार्ती मित्रों पार्ट आठ समाप्त हो गया है और यह स्वाध्याय जो प्रश्न दिये गई हैं इ इन्हें आप याद करकर अपनी नोटबुक में उतार लीजिए ओके बाइड